पेशेंट एजूकेशन चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तों, कैंसर एक ऐसी बीमारी है जो हमारे शरीर की कोशिकाओं में अनियंतरित वृद्धी के कारण होती है यह एक जटिल बीमारी है और इसके विभिन्न चरण होते हैं जिन्हें समझना महत्वपूर्ण है आपने अकसर डॉक्टरस को यह कहते सुना होगा कि इनका कैंसर इस स्टेज में है या उस स्टेज में है तो आज हम कैंसर के इनी स्टेज़ज या चरणों के बारे में बात करेंगे ताकि आप इसे बेहतर तरीके से समझ सके देखिए, कैंसर के चार मुख्य चरण होते हैं, जिन में से हर एक का अपना महत्व और विशेशताएं होती है पहला चरण, जिसे हम चरण जीरो कहते हैं, प्रारंभिक अवस्था है इस चरण में कैंसर केवल उतकों की सतह पर होता है, और इसे आमतोर पर कारसिनोमा इंसिटू कहा जाता है इस अवस्था में कैंसर कोशिकाएं अन्य उतकों में फैलने से पहले ही पहचान ली जाती है यदि इस अवस्था में उपचार किया जाए तो रोगी के ठीक होने की संभावना बहुत अधिक होती है अगला चरण है चरण एत चरण एत को प्रारंभिक चरण माना जाता है इसमें कैंसर छोटे आकार में होता है और यह उस टिशू तक ही सीमित रहता है जहां से यह शुरू हुआ है यह आसपास के लिंफ नोड्स या अन्य अंगों में नहीं फैला होता इस चरण में सरजरी, रेडियो थेरेपी या कीमो थेरेपी जैसे उपचार से कैंसर को हटाया जा सकता है इस चरण में इलाज की सफलता दर भी बहुत अधिक होती है फिर आता है चरण दो इस चरण में कैंसर बड़ा हो सकता है लेकिन यह भी आम तोर पर उस टिशू तक सीमित रहता है जहां से यह शुरू हुआ था हालांकि इस चरण में कैंसर आसपास के लिंफ नोड्स में फैल सकता है लेकिन यह अभी भी शरीर के अन्य अंगों तक नहीं पहुचा होता इस चरण में उपचार के लिए सरजरी, कीमो थेरेपी और रेडियो थेरेपी का सैयोजन किया जा सकता है अब हम चरण तीन पर आते हैं इस चरण में में कैंसर आसपास के लिंफ नोड्स और टिश्यू में अधिक फैल चुका होता है यह चरण अधिक गंभीर माना जाता है क्योंकि कैंसर शरीर के अन्य हिस्सों में फैलने के करीब होता है इस चरण में सरजरी, रेडियो थेरेपी और कीमो थेरेपी के साथ अन्य उन्नत तक्नीकों की आवश्यक्ता होती है उपचार थोड़ा कठिन होता है लेकिन अगर सही समय पर इलाज शुरू किया जाए तो इससे भी रोगी को लाब मिल सकता है अन्त में हम चरण चार पर पहुँचते हैं जिसे मेटास्टेटिक कैंसर कहा जाता है इसका मतलब है कि कैंसर मुख्य टिश्यू से शरीर के अन्य अंगों तक फैल चुका होता है जैसे कि लिवर, फेपडे, हड़ियां या मस्तिश्क ये कैंसर का सबसे उन्नत और गंभीर चरण है इस चरण में कैंसर का उपचार मुख्य रूप से लक्षणों को कम करने और जीवन की गुणवत्ता को बहतर बनाने पर केंद्रित होता है कीमोथेरेपी, रेडियोथेरेपी, इम्यूनोथेरेपी और पेलियेटिव केयर का उपयोग किया जाता है कैंसर के इन चरणों को समझना न केवल रोगियों के लिए बलकि उनके परिवारों और देखभाल करने वालों के लिए भी महत्वपूर्ण है यह जानकारी आपको यह समझने में मदद करती है कि कैंसर के विभिन्न चरणों में क्या होता है और उपचार के विभिन्न विकल्प क्या है आपको याद रखना चाहिए कि समय पर जाँच और प्रारंभिक निदान कैंसर के उपचार में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते है यदि आप या आपके परिवार में कोई व्यक्ती कैंसर के लक्षन अनुभव कर रहा है तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें हमेशा याद रखें ज्यान शक्ती है और सही जानकारी के साथ हम इस बीमारी का सामना कर सकते हैं तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद कृपया अपने सुझाव और टिपपणियां कमेंट बॉक्स में लेखें ओनलाइन परामर्ष के लिए हमारे क्लिनिक नमबरों पर कॉल करें धन्यवाद और आपको स्वस्त रहने की शुप कामना है जय हिंद